आइए फिर से एक बार हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है और आज दो तीन न्यूज हम आपको बारी बारी से बताते हैं। पहला है Infosys co founder Narayana Murthy says death of 66 children in Gambia shamed India. Narayana Murthy ने शर्मनाक बताया है 66 चिल्ड्रन का डेथ के ऊपर में अपनी राय दिया है। राय क्या है वो देखिए। हुआ क्या था कि कुछ दिनों पूर्व पहले आप देखिए यहाँ पर, underscoring the importance of research in the country, Infosys co-founder Narayan Murthy said that it was a matter of unimaginable shame that an India-made cough syrup was responsible for the death of 66 children in Gambia and that it has dented the credibility of the country's pharmaceutical regulatory agency. एक शर्मनाक बताया है भारत के लिए। आपको यहाँ पर याद दिलाते चलें कि भारत के कुछ लोगों ने जो सरकार के पक्ष में हैं, जो सरकार केंद्र सरकार के पक्ष में है, उन्होंने एक समय में इन्फोसिस को देशद्रोही बताया था। ठीक है, देशद्रोही बताया था क्योंकि कुछ technical ग्लिच आ रहा था इनकम टैक्स को फील करने में और इनकम टैक्स के काम को देखते हैं इन्फोसिस के लोग। सो अभी देखिए उसका एक आप कह सकते हैं कि करारा जवाब है मूर्ति की तरफ से। Murthy made the remarks while announcing the winners of the Infosys Science Prize at the Infosys Science Foundation in Bengaluru. So अभी इन्फोसिस साइंस प्राइज दिया गया बेंगलुरु में and four cough syrups made by the Indian pharmaceutical companies Maiden Pharmaceuticals have been linked to these deaths. Right, ये सीधा सीधा है कि फार्मास्यूटिकल कंपनी पर इन्होंने एक करारा हमला बोला है। So he added that research in the science very important for a developing country like India that aspires to join the developed world. अब आगे में आपको हम लेके चलते हैं, ये तो बता दिया गया इन्फोसिस की तरफ से कि ये इंडिया के लिए शर्मनाक है, जो केवल दूसरों के लिए देशद्रोही जैसे शब्द इस्तेमाल करते हैं। यह 66 चिल्ड्रन का एक कफ सिरप से मृत्यु हो जाए, ये काफ़ी शर्मनाक है फार्मास्यूटिकल कंपनी के लिए। सो, अभी प्रशंसा भी किया कि कोविड वैक्सीनेशन जो है उसके ऊपर काफ़ी रिसर्च किए गए और इंडिया के लिए ये अच्छी चीज़ है। लेकिन यहाँ पर देखिए उसके आगे हम बढ़ते हैं और साथ-साथ एक चीज़ और कहा, the first component is to Reorient our teaching in schools and colleges towards Socratic questioning and relating that they learn in the classroom to the real world around them rather than passing examinations by rote learning. ये जो रट्टू तोता जैसा लड़ लड़के पास कर जाते हैं, बच्चे पास कर जाते हैं, ये इससे दूर करने के लिए कहा। उस वो क्वेश्चन ओरिएंटेड आप क्लास कीजिए और कुछ व्यवहारिक उसको रिलेट कीजिए पूरे वर्ल्ड से, तो एजुकेशन ऐसा हो सकता है और अच्छा हो सकता है भारत के लिए। Even our IIT have become victims of this syndrome thanks to the training of coaching. So ये कोचिंग को भी थैंक्स कह रहे हैं कि जिसके कारण जो आईआईटी के भी लोग हैं उनका भी जो लेवल है वो गिरता जा रहा है। ये इन्होंने पहले भी कहा था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ देखिए, बहुत रिमार्क करने की बात है। Murthy has also noted that there is not a single Indian institution of higher education in the top 250 of the world university ranking in 2022। 250 जो टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी है उसमें इंडिया का कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं आता है। यह इंडिया के लिए एक शर्मनाक हमारे देश के लिए बात है। सो, यहाँ पर देखिए, इन्फोसिस साइंस प्राइज जो है 6 कैटेगरीज में बांटा गया to science and research in India. The category winners will each get 1 lakh dollar के लगभग भी ये बांटा गया है। The winners in the 6 categories include mathematical science professor Mahesh Kakade of Indian Institute of Science, उसके बाद है physical science Nissim Kanekar of the Tata Institute of Fundamental Research. इसके बाद आप देखते जाइए सोशल साइंस में भी है, इनको रिवार्ड मिला हुआ इंडियन इन्फोसिस की तरफ से। Rohini Pande of Yale University, humanities Sudhir Krishna Swamy of National Law School of Indian India University, life sciences Vidita Vaidya of Tata Institute Fundamental Research and engineering and computer science के लिए प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती को आईआईटी खड़गपुर के लिए दिया गया है। ये इन्फोसिस की एक अच्छी पहल है। अब चलिए उसके बाद हम आपको दिखा दें कि दूसरे तरफ इन्फोसिस के ही इसी, इसी जो बंगलुरु का आपका प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन था उसमें यहाँ पर देखिए एक इन्फोसिस के co founder of IT giant Infosys on the sidelines of the 8th convocation of the Indian Institute of Technology Jodhpur on Saturday, जिसकी बात हम कर रहे थे, नवंबर 13 को ये प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है। गोपाल कृष्णन ने कहा आ, ये हम आपको दिखा देते हैं। कुछ क्वेश्चन आंसर है शुभम तिवारी का। Mister Gopal Krishnan, in your convocation speech you said that India would be the greatest leader in the world in the next 30 years, but there are mass layoffs at several IT companies like Infosys, Microsoft and Twitter. Do not you see a sharp contradiction between your prediction and the current situation? अब ये क्रिस गोपाल कृष्णन का जो जवाब है उसको देखिए, बड़ा स्पष्ट जवाब है। आप एम्प्लॉय जो खोज रहे हैं एम्प्लॉयमेंट उनके लिए भी और जो फ्रेशर है उनके लिए भी। No, there is absolutely no contradiction है। There is a circular medium to a long term growth. I am talking about what happens in the next 30 years. Clearly not just the IT industry, I see growth in all industries. Indian GDP will grow ten dollar trillion, यानी ten trillion dollar over the next 30 years. ये बहुत बड़ी बात है। अगर 10 ट्रिलियन डॉलर का हो जाए इसका, अ, जीडीपी तो फिर कहना ही क्या है। ठीक है, I have absolutely no doubt about that. What you are seeing layoffs are very short term ups and downs in the market. There are cycles in the economy. On top of the circular growth, you are seeing ups and downs and companies will react based on that. I am very optimistic about the future. So, <clears throat> यहाँ, सो यहाँ पर इनका साफ-साफ कहना है कि कुछ भी दिक्कत नहीं है, IT sector फिर से बूम पर आएगा और एम्प्लॉयमेंट इसमें जनरेट होगा। सो देखिए, बहुत सारे क्वेश्चन आंसर है इसमें, लेकिन हम आपको जो मेन क्वेश्चन पूछा गया उनसे वो बता दिए, right. So there is a cycle, ये इन्होंने बार-बार कहा है कि ये साइकिल है, वो एक आता है इस तरह अप्स एंड डाउन, लेकिन फिर ठीक हो जाएगा। अब अमेजन की जो हिस्टोरिकल जो आज बात हुई है वो उसको भी देख लीजिए। अमेजन में 10,000 कर्मचारियों की निकालने की तैयारी है, घाटे की वजह से हुआ फैसला। इन और इंसानों की जगह ले रहा रोबोट। अमेजन के इतिहास की सबसे बड़ी छंटनी है ये। और आपको बताते चलें कि अभी 11,000 मेटा ने, अ, और ट्विटर ने भी अपने, अ, एम्प्लॉय को हटाया है। ई कॉमर्स सेक्टर की दिग्गज कंपनी अमेजन करीब 10,000 लोगों को job से निकाल सकती है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अगले हफ्ते ही हजारों की job जा सकती है। पिछले कुछ तिमाहियों में फायदा न होने की वजह से कंपनी ने यह फैसला लिया है। ठीक है, अमेजन को यह आशंका है कि आर्थिक मंदी लगातार बढ़ रही है, ऐसे में कंपनी को अपने खर्चे कम करने चाहिए और खर्चे कम करने के लिए ये कुछ नहीं करेंगे, अपने एम्प्लॉय को एग्जिट कर देंगे।
तो यहाँ पर अमेजन का जो एक history है उसमें सबसे ज़्यादा छंटनी हो रहा है। आपको यह भी बता दें कि 31 दिसंबर 2021 का जो आंकड़ा था उसके हिसाब से 16 लाख से ज़्यादा फुल टाइम और पार्ट टाइम एम्प्लॉयज है। अगर कंपनी 10,000 कर्मचारियों को एक साथ निकालती है तो यह अमेजन के इतिहास में सबसे बड़ी छंटनी होगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो कंपनी 1% कमी कर्मचारी को निकालने की तैयारी में है, यानी अपने टोटल एम्प्लॉई का 1% ये ले ऑफ करने जा रही है। राइट, ये आप तस्वीर जो देख रहे हैं जेफ बेजोस की तस्वीर है और ये अमेजन के, अ, सीईओ हैं और को फाउंडर। अमेजन की शुरुआत जो है 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी, यानी लगभग 28 साल हो गया। और इंसानों की जगह रोबोट ले रहे हैं जगह धीरे धीरे, लेकिन इसमें टाइम लगेगा, पैकेजिंग वगैरह रोबोट के हिसाब से होता है और इंसान की ज़रूरत हमेशा रहेगी, ये मूल बात है। तो आज का जो न्यूज़ है ये दो तीन चीज़ों पर आपको हम फोकस करवा रहे थे और जैसे अपडेट होता है तो फिर हम आपको बताएंगे। आज के लिए फिर से thank you.